असलाम अलेकुम गैस वेलकम टू माई योटूब चैनल ओल अबाउट सिविल गैस आज मैं कॉइंटिटी की वीडियो लेके आज़र हुआ हूँ आज की पार मेरे आज का जो मेरे पार टॉपिक है वो है के और है को जो में है जहा पर स्कॉएर टेंग बनाए है इसको यूज़ टेंग अंडर ग़्राउड वार टेंग भी सकते हैं और वर्वट ऐरल टेंग दिदे आखे हैं फिक है यह मेरे पार उसकी लेंस है युश करे वाइश विर्थ है फाइव फिट की उसकी हाइट में पार 7 feet ठीक है अच्छे dimension में पार internal है ठीक है इसमें wall include नहीं है मेरे पास ठीक है अगर wall include होगी तो आपका फिर calculate करना चाहरो आपके पार quantity सही नहीं आगी ठीक है हमने जब भी square कोई भी tank की हमने अगर वो लेनी है अपनी quantity लेनी है water की तो हम उसको internal की dimension लेंगे ठीक है यह में पार internal है इस wall से इस wall के internal से इस wall के internal तक में पास 6 feet के length है ऐसे width भी है और height भी है ठीक है अब water को calculate करने के लिए इसका volume हमें find करना पड़ेगा ठीक है इसकी length width और height को calculate करूंगा तो में पास जो volume आएगा वो होगा 210 cubic feet ठीक है यह मेरा इस square tank का volume है अब मैं इस में देखूंगा में पार कितना liter water आ रहे ठीक है तो water liter देखने से पहले आप इस चीज़ को जहन में रखें कि एक cubic feet में में मेरा 28.7 liter water होता है एक cubic feet में ठीक है यह आप याद रुखो यह बहुत काम की चीज़ा अगर आप अच्छे quantitative server बनने चाहते हो तो इस चीज़ को आप अपने पार note कर लो यह स्टेंडर्ड है जो मैं आपको बता रहा हूं कि one cubic feet में में पार 28.7 liter water use होता है ठीक है और इसी तरह one gallon में मेरे पास 3.785 liter water use होता है ठीक है मैंप अपना volume लिया मैंने उसको multiply कर दिया मैंने one cubic feet water से ठीक है तो मैं पास जो इसको multiply किया तो मैं पास जो liter आ गया वह आ गया 6027 liters बेरा इस square take में liter water calculate होगा ठीक है कि इसकी quantity इतनी आईगी water की ठीक है अब हम इसका gallon ले ले लेते हैं कि gallon कितना आते है हमारे इसमें तो अब जैस सिंपल मैं पास जो liters है उसको हम divide कर देंगे one gallon में कितने liter है मैं पास water 3.785 उसको हम इससे divide कर देंगे तो मैं पास gallon आएंगे वह होंगे 1592 gallon हमारे use use होके इसके quantity निकलेगी हमारे इस square के tank में ठीक है तो बहुत सिंपल है लेकित आपने सिर्फ एक चीज यार रखनी है यह चीज आपने यार रखनी है one के भी fit में मैं पास 2.28.7 liters water use होता है ठीक है तो आप इस अराम सिर्फ किसी भी square tank की आप quantity निकाल सकते है water के ठीक है square tank को यहाँ circular tank को किसी भी water के आप quantity निकाल सकते है ठीक है अब अब वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को जब लो लाइक के जाए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए करेंग अंब लगे हो सकते हैं जप सकते हैं खराम को कि यहाँ सब्सक्राइब कर दो